तो बहुत बहुत स्वागत है एक बार फिर से मेरे सभी NDA aspirant का। NDA aspirant बिल्कुल आपका मिशन वन ऑब्लिक 2024 स्टार्ट है, बट कहते हैं किसी भी मिशन को तय करने के लिए आपको पास्ट एनालिसिस करना बहुत ज़रूरी है। कहते हैं ना किसी जंग को जीतने के लिए सामने वाले की स्ट्रैटेजी को समझना बहुत ज़रूरी है कि आखिर लास्ट लड़ाई कैसी रही। इसी तरह से किसी एग्जाम को अटेम्प्ट करने के लिए और उसमें फाइनल सेक्शन लेकर के नेशनल डिफेंस एकेडमी का हिस्सा बनना है तो पास्ट एनालिसिस का आपके पास होना बहुत ज़रूरी है। बहुत सारी भ्रांतियाँ, बहुत सारे कन्फ्यूजन है हमारे देश के जितने भी NDA aspirants हैं, और इस वजह से कहीं ना कहीं वो फाइनल मेरिट को मीट कर पाने में कंफ्यूज हो जाते हैं। और उसका एक बड़ा एग्जाम्पल आपके सामने मैं आज लाऊंगा। आज मैं कंप्लीट NDA फर्स्ट 2023 का एनालिसिस दूंगा। इस एनालिसिस को देने का उद्देश्य मात्र है कि NDA फर्स्ट 2024 में उन चीज़ों का आप बारीकी से ध्यान रखेंगे जो चीज़ें ये ध्यान नहीं रख पाए जो बच्चे NDA फर्स्ट 2023 में आज मेरिट आउट होने का हिस्सा बने हैं। तो चलिए इसको डिटेल में अच्छे से समझने की कोशिश करते हैं। जैसा आपको पता है बच्चा, वैकेंसीज़ की बात करें तो आर्मी में 208 वैकेंसीज़ हैं, including 10 vacancies for the female. Navy में टोटल 42 वैकेंसीज हैं, including 3 vacancies for the female. Flying में 92 वैकेंसीज में से 2 रिजर्व हैं फीमेल के लिए, बाकी मेल के लिए हैं। ग्राउंड ड्यूटी की बात कर लें तो टोटल जो है 10 जो है इंक्लूडिंग 2 फीमेल कैंडिडेट्स हैं, और ग्राउंड ड्यूटी में नॉन टेक कैटेगरी में टोटल 10 इंक्लूडिंग 2 फीमेल कैंडिडेट्स हैं। नेवल एकेडमी में जो है मेल कैंडिडेट्स को परमिशन दी गई है। तो जिस तरह से आप टोटल वैकेंसी क्राइटेरिया देख रहे हैं तो 395 का है, जिसमें 35 के आसपास जो है गर्ल्स एस्पिरेंट के लिए रिजर्व कैटेगरी मानी गई है। अब आते हैं हम लोग एनालिसिस पे। तो 628 की जो लिस्ट आप देखते हैं, फाइनल लिस्ट है जो कि मेडिकल ओके हैं, अप टू द मार्क हैं, और डे बाय डे आपको याद होगा, I remember my time, तो हमारे टाइम पे तो जैसे 400 की वैकेंसी थी तो मुझे अच्छे से याद है कि जो शॉर्ट लिस्टिंग की जाती थी 430 की, 450 की, इससे ज़्यादा शॉर्ट लिस्टिंग नहीं थी। बट क्रमशः अगर आप साल दर साल उठा के देखें तो संख्या बढ़ाई जा रही है। इसका मुख्य कारण ये है कि कुछ बच्चे ऐसे हैं जो ज्वाइनिंग पे नहीं जा रहे हैं या एकेडमी में जाने के बाद भी कुछ इशूज़ हो रहे हैं। इन that case ये ऑप्शन रखा जाता है कि हमारे पास रिजर्व कैंडिडेट्स होने चाहिए, जिससे कि हम उन्हें पुनः फिर से कॉल कर सकें और एकेडमी का उन्हें हिस्सा बना सकें। तो बेसिकली इसलिए ये नंबर आप बढ़ाए गए। जो cut off at least 25 marks in each subject criteria रखते हुए 301 का यहाँ पे क्राइटेरिया रखा गया है। तो मोटा मोटा अगर समझने की कोशिश करें तो सबसे लोएस्ट कट ऑफ अगर मैं गत 4-5 साल का एनालिसिस रख दूं आपके सामने तो 301 नंबर मात्र रिटन एग्जामिनेशन में। और फाइनली अगर मैं कह लूँ, फाइनली जो रिकमेंडेड लास्ट candidate जो ये 628 जिसकी पोजीशन है उसका जो स्कोर गया है रिटन प्लस एसएसबी का मिला के वो 664 का गया हुआ है। बट इसका फ़ायदा क्या है, इस एनालिसिस को मैं बता क्यों रहा हूँ? आज मैं उस एनालिसिस को बताने आया हूं जो एग्जैक्टली आपको तय करना है और इस लिस्ट पे आपको गौर फरमाना है। गौर फरमाने की बात आती है तो सबसे पहले आप लिस्ट देखें। अगर मैं टॉप 10 रैंकर्स को उठाता हूं यहाँ पे, क्योंकि आप एग्जैक्टली टोटल जो बात करेंगे वो 628 कैंडिडेट्स की बात करेंगे। 628 कैंडिडेट्स की पूरी लिस्ट भी आप देखेंगे, लंबी चौड़ी लिस्ट आपके सामने आएगी जिसमें टोटल इस 628 कैंडिडेट्स जो हमारे हैं जो एग्जैक्टली इस लिस्ट का हिस्सा बने हैं, NDA की मेरिट लिस्ट का हिस्सा बने हैं। जैसे कि आपको पता है कि अभी 21 दिसंबर से बच्चा ज्वाइनिंग स्टार्ट हो रही है, सेकेंड जनवरी से आपकी बैच स्टार्ट हो जाएंगी। तो टेक्निकली ये जो 628 का एनालिसिस है मैं आपके सामने ला रहा हूँ। ये स्कोर कहाँ गया, मैंने स्कोर बताया था 664 का स्कोर गया। अब जो प्रश्न बड़े हैं वो हैं कि सर आखिर टॉप रैंकर, टॉप 100, टॉप 200 का हिस्सा बनने के लिए सर स्ट्रैटेजी क्या होनी चाहिए? हर मंच पे, हर प्लेटफॉर्म पे, हर तरीके से मैं लगातार आपको बताता हूं कि अगर मैं शिवराज सिंह की बात करूं जो कि फर्स्ट पोजीशन पे candidate दिख रहा है, रिटर्न 529, आप स्कोर देखिए, एसएसबी 473, अगर देखें तो टोटल स्कोर बनता है 1002। देखो कितनी बड़ी बात है यार कि टॉपर जो हो रहा है 500 स्कोर पे आ जा रहा है। और 500 की स्कोर के लिए मेहनत क्या है आप ये भी समझिए ध्यान से। अगर ईमानदारी पे आपने मैथमेटिक्स में केवल 60 क्वेश्चन राइट कर दिए हैं बच्चा, तो आपके बन जाते हैं टू एंड हाफ मार्क्स के हिसाब से 150 मार्क्स। और सेकंड पेपर में अगर आपने अप टू 90 कर दिए हैं, ठीक है ना, तो आपके बन जाते हैं 4 मार्क्स के हिसाब से 360। और 150 में 90 मांग लेना कोई बहुत बड़ी चीज़ नहीं है। 360, 360 प्लस आप 150 को जो है कैलकुलेट करिए जोड़ करके, तो 510 का स्कोर जाएगा, 510 का स्कोर जाएगा, जो आपको सेकंड टॉपर का स्कोर दिखाई दे रहा है। दिस इज द रियलिटी कि 500 का स्कोर वहां केवल 50% से थोड़ा सा आंकड़ा अब करने पे भी हम जो है 500 से अब का स्कोर कर ले रहे हैं। एक्चुअली हमारी पढ़ाई है कहाँ, हम पढ़ क्या रहे हैं, हमारा लेवल क्या है, हम किसका इंतजार कर रहे हैं, सच कहाँ है। देखो बेटा, फर्स्ट स्टेप आपके रिटर्न में ही बेटर स्कोर से सारी पॉजिटिविटी है, समझो ना आप ध्यान से। और ये 529 टॉपर का स्कोर है, मतलब ये सबसे हाईएस्ट स्कोर है रिटर्न का। तो ये जो सपना दिखाते हैं 600 मार देंगे, 700 रिटर्न, ये सब बकवास है। 500 भी मार करके आप टॉपर टॉप 10 रैंकर में हैं, पहली दूसरी पोजीशन होल्ड कर रहे होंगे, यही सच है जो समझना जरूरी है बेटा। इसका मतलब क्या हुआ सर? इसका मतलब ये हुआ बेटा, कोई भी टीचर मैथ में 120 में 100 करा दे रहा है, सेकंड पेपर में 150 में 130 140 आप मार दे रहे हैं, अगर 100 कर दे रहे हैं तो 250 नंबर तो वो हो गए भाई, और अगर 120 वहां कर दे रहे हैं तो 480 तो वो हो गए। अगर इनको कैलकुलेट करूं तो 700 के आसपास आप पहुंच जा रहे हैं, तो, तो आप तो सुपर टॉपर हो गए देश के, जो कि टॉपर का भी स्कोर नहीं और आप सेलेक्ट तक नहीं हुए रिटन एग्जामिनेशन में। You need to understand the reality of this examination. UPSC इस एग्जाम को कंडक्ट करती है बच्चा। जो भी कॉन्सेप्ट आप पढ़ रहे हैं, जो भी चीज़ें पढ़ रहे हैं, अगर उस पर बेस्ड एनडीए के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस आप लगाने में सक्षम हैं, तब तो आपकी पढ़ाई का कोई अभिप्राय है, नहीं तो आप पढ़ाई नहीं कर रहे हैं, एक तरह का तमाशा चल रहा है और इसका जो आउटकम आएगा वो बहुत गलत आएगा और निराशापूर्ण आएगा। शायद ये मेरी बात थोड़ा अजीब आपको लगे, बट सच यही है जो देश के अंदर हो रहा है। 100 वर्चुअल प्लेटफॉर्म पे आप जा रहे हैं, कंफ्यूज हो रहे हैं, नहीं ज़रूरत है। ईमानदारी से, सच्चाई से हर मैथ के टॉपिक के कॉन्सेप्ट पे काम करने की ज़रूरत है और उस पर बेस्ड एनडीए रिलेटेड क्वेश्चंस लगाने की ज़रूरत है, जो प्रीवियस ईयर भी हो सकता है, बुक्स के भी हो सकते हैं। यही ईमानदारी का प्रयास आपको सफलता दिलाएगा। और देश के जितने भी एनडीए एस्पिरेंट हैं, मैं कहना चाहता हूँ, take my word and it's need to be very serious on this overall, कि आपको एक सच्चे अच्छे टीचर की फोकस की ज़रूरत है जो ईमानदारी से काम करे। और मैं बड़े गर्व से कहता हूँ कि पिछले 17 सालों से Major Kalshi Classes ज़बरदस्त काम कर रहा है देश के one of the best team के साथ, जहां focused one to one focus पे हम आपके कॉन्सेप्ट डेवलपमेंट पे काम करेंगे। बट इसके साथ आपको भी उतनी ही ईमानदारी से मेहनत करना होगा, तब जाके कॉम्पिटिशन निकलेगी। और मैं हमेशा एक बड़ी बात कहता हूँ कि कोई भी कॉम्पिटिशन असल में आपके दम पे निकलती है, बाकी तो केवल गाइडेंस एंड सपोर्ट का आपके लिए हिस्सा होता है। तो बिल्कुल मैं कहना चाहूँ, थोड़ा होश में आइए, जागिए, आप टॉपर का स्कोर देख लीजिए, और सब अभी बोल दूँ सबका 550 स्कोर आ रहा है, और पोजीशन नहीं है कि एनडीए पास हो जाएं। पास करने के लिए 301 का कट ऑफ बनाया जा रहा है। आप इमेजिन करिए इस चीज़ को बैठ करके। एसएसबी का स्कोर अगला सेगमेंट है, अलग चीज़ है, जो ऑब्वियसली आपके हाथ में नहीं है, एक पर्सनैलिटी का टेस्ट है। उसमें 535 मैक्सिमम स्कोर गया हुआ है, जहां आप देख सकते हैं कि 371 मार्क्स पाने वाला candidate 534 लेता है और 905 मार्क्स बना करके वो टॉप 10, जिससे भाविका का ही हम स्कोर बात कर रहे हैं यहाँ पे, तो बच्ची रिटर्न में उतना स्कोर नहीं कर पाई है, लेकिन एसएसबी में उसका बेस्ट स्कोर है, इस वजह से टॉप 10 होल्डर्स में अपना नाम अर्जित कर रहे हैं यहाँ पे। और आप टेक्निकली अगर देखने चले जाएं तो मान लीजिए हमको तो मतलब 395 से ही है, अब भले 628 लिस्ट है, उसका मतलब क्या है, उसका कोई मतलब नहीं है। और अब भूल जाएं जमाना, सब बच्चे ज्वाइनिंग के लिए जा रहे हैं, तो ऐसा नहीं 10 20 30 लोगों को एक्स्ट्रा मौका मिल सकता है कि हाँ कोई रीज़न हो गया और बच्चे नहीं गए, तो 395 के ऊपर जो 10 20 30 मेरिट और है, मतलब 430 पोजीशन तक, 430 पोजीशन तक बच्चे हैं, उनको मौका मिल जाएगा। और इससे बड़ी कोई कहानी है नहीं एग्जैक्टली। तो हम वही बता रहे हैं, 395 का अगर स्कोर का क्राइटेरिया बच्चा हम यहाँ पे देख लें तो लोएस्ट कितना गया वो मैं आपको दिखाना चाह रहा हूँ। तो ये देखिए आप 395 पे आर्यन सिंह का आप देख लें तो 331 इसका रिटर्न है और 405 इसका एसएसबी है। 736 मार्क्स जो है वो आ, लास्ट कह सकते हैं ज्वाइनिंग का कट ऑफ है जो आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है। अब आप देखेंगे 736 कई बच्चों का है, तो आप उसको लेकर टेंशन ना लें। आर्यन की जो डेट ऑफ बर्थ होगी वो ज़्यादा हो गई होगी, इसलिए इन्हें पहले मौका मिलेगा, बाकी लोगों की डेट ऑफ बर्थ अभी है, स्कोप है, तो उनको बाद में मौका मिलेगा। तो एग्जैक्टली ये एनालिसिस मुझे आपके सामने लाना था। देखो दोनों ही प्रॉस्पेक्ट इंपॉर्टेंट है बच्चा। आप 500 में रैंक बना रहे हैं, आप 450 में रैंक बना रहे हैं, ये कोई अचीवमेंट नहीं है। रैंक मुझे लगता है कि सोच आपकी ना टॉप 100 और टॉप 200 में होनी चाहिए, और उस सोच के लिए काम करने का पहला स्टेज आपका रिटन एग्जामिनेशन है, जिसकी बेस्ट प्रिपरेशन होना ज़रूरी है। और ईमानदार टीचर और सच्चे टीचर मिलने आपको ज़रूरी है, जो सच्चाई के साथ आपके कॉन्सेप्ट पे काम करें, और वो आत्मविश्वास आप में लाएं कि आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन अप्रोच कर सकें। और नहीं है तो फिर गड़बड़ है, मैं आपको खुल के बता देता हूँ। और दूसरा पर्सनैलिटी का टेस्ट है एसएसबी, एक दिन में नहीं डेवलप होता है, उसके लिए भी वो गाइडेंस एंड सपोर्ट चाहिए। तो देश का जितना भी एनडीए एस्पिरेंट है, इस एनालिसिस को देने का उद्देश्य मैं किसी को डेमोलाइज नहीं कर रहा हूँ, मैं सच से अवगत कराना चाह रहा हूँ। अगर वाकई में इस बार एनडीए फर्स्ट 2024 आपका सपना है तो बिल्कुल मैं कहूँगा बिंदास होकर Major Kalshi Classes का हिस्सा बनिए। बहुत रियल टीम मिलेगी ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों प्लेटफॉर्म पर, और बिल्कुल जम के आपके साथ काम करेंगे। One of the best teachers हैं, चाहे मैथ हो, चाहे फिजिक्स हो, चाहे इंग्लिश हो, चाहे आपका जीएस पार्ट हो। और बिल्कुल वन टू वन फोकस करके डाउट काउंटर से लेके इंडिविजुअल फोकस से लेके आप में वो कॉन्सेप्ट डेवलपमेंट लाएंगे जिससे आप अच्छा कर पाएंगे। और एसएसबी के लिए भी always create the best result in India, तो हमारे साथ पूरी टीम है एक्सपर्टाइज की जो एसएसबी का भी बेस्ट गाइडेंस रखेगी। तो सब कुछ अगर सच्चाई और ईमानदारी के साथ है एनडीए के लिए तो है MKC के साथ। और अगर आपका भी सपना है कि इस बार ईमानदारी से काम कर एनडीए फर्स्ट 2024 में आप सफलता लें, तो कॉल कर लीजिए nine six nine six double three double zero double three पर और फटाफट कॉल करके हमारे साथ जुड़िए। गारंटीड आपका स्कोर अगर हमारी सच्चाई और मेहनत के साथ आप काम करेंगे बच्चा तो 500 का लाएंगे। और 500 का स्कोर का मतलब ही है कि हम टॉप 10 और टॉप 20 में आपको देखना चाहते हैं। तो welcome to MKC for the sure short. जय हिंद, जय भारत।